बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam-o-Alliqum. आज हम बनाएंगे meethi tikkiyan, जिनको के koonday भी बोला जाता है, और ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप इनको चाय के साथ भी ले सकते हैं या फिर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो आप अपने साथ भी लेकर जा सकते हैं। Meethi tikkiyan बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे दो कप मैदा, जिसको मैंने अच्छी तरह से छान लिया है, और डेढ़ कप ली है पिसी हुई चीनी। हाफ कप ले लेंगे सूजी। सूजी को भी मैंने अच्छी तरह से छान कर साफ़ कर लिया है। और तकरीबन दो टेबलस्पून हम ले लेंगे तिल। ये सफ़ेद वाले तिल हैं। हाफ जो है हम अंदर डाल लेंगे और हाफ जो हम ऊपर से tikkiyon के ऊपर लगा लेंगे। तीन टेबलस्पून लिया है पिसा हुआ खोपरा, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, वन फोर्थ कप लिया है पिघला हुआ घी। अभी सबसे पहले हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। घी को हमने बाकी सब चीज़ों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। घी के साथ हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अभी हमने इसको दूध के साथ गूंद लेना है। तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें दूध डालेंगे। दूध मैंने गूंदने के लिए लिया है डेढ़ कप। थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएंगे और गूंदते जाएंगे। हमने डो को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना। एक साथ हम सारा दूध नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और जितना दूध हमने इस्तेमाल करना होगा उतना हम करेंगे, बाकी का जो बचेगा हम उसको छोड़ देंगे। थोड़ा थोड़ा सा दूध डालकर मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसको थोड़ा सा और जो है वो मिक्स करूंगी, उसके बाद मैं इसको एक घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ दूंगी। आप देख सकते हैं डो को मैंने बहुत ही अच्छी तरह से गूंद लिया है और अभी हम इसको एक घंटे के लिए तकरीबन रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे के बाद हम इसकी tikkiyan बनाना शुरू करेंगे।
डो को रखे हुए एक घंटा हो चुका है। डो हमारी बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अभी हम इसकी tikkiyan बनाना शुरू करते हैं। अभी यहाँ पे हमें चाहिए होगा चकला बेलना, आप चाहें तो स्लीपर भी कर सकते हैं। और सबसे पहले हम डो को जो है इसके दो हिस्से कर लेंगे। डो को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया है क्योंकि मैं चकले के ऊपर कर रही हूँ, तो यहाँ पे हमें थोड़ी सी कम डो लेनी होगी। और चकले और बेलने को हम अच्छी तरह से घी लगा लेंगे और बिल्कुल हमने इसको हल्के हाथ से बेलना है। अभी हमने ये यहाँ पे जो तिल बचा के रखे थे वो हम इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से, और दोबारा से हम इसके ऊपर इस तरह से बेल देंगे। ना तो हमने इनको बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है और ना हमने बहुत ज़्यादा इनको पतला करना है। बिल्कुल हम आपने बराबर इसको एक जैसा बेलना है। इस तरह से मैंने अच्छी तरह से इसको बेल लिया है। अभी हमने इसकी करनी है कटिंग। अभी हमने इसको कटिंग करना है और कटिंग करने के लिए आप प्लास्टिक का कोई भी ढकना भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह का कोई स्टील का ग्लास ले लें तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास इस तरह से दो साइज़ के कटर हैं तो मैं कटर यूज़ करूँगी और आप जिस साइज़ की बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप इनको कटिंग कर लें। कुछ जो है वो मैं बड़ी बनाऊंगी और कुछ जो है उनके साइज़ में थोड़े छोटे रखूंगी।
इस तरह से हम बिल्कुल आराम आराम से एक्स्ट्रा जो डो है उसको हटा देंगे, ले लेंगे और ट्रे के अंदर हम इस तरह से बना बना कर तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम सारी बना के तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम इनको फ्राई करना शुरू करेंगे इस तरह से। जी नाज़रीन, tikkiyan हमने सारी बेलकर तैयार कर ली हैं और अभी हमने ले ली है एक नॉन स्टिक की कढ़ाई। आप इसकी जगह पे सिल्वर की कोई भी कढ़ाई या फिर कोई भी फ्राई पैन भी ले सकते हैं। मैंने ऑयल लिया है तलने के लिए, आप चाहें तो इसकी जगह पर घी भी ले सकते हैं। तो बस ऑयल को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। हमने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस नॉर्मल हमने टेम्परेचर इसका रखना है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा गर्म करेंगे तो tikkiyan अंदर से हमारी कच्ची रह जाएंगी और बाहर से बहुत जल्दी फ्राई हो जाएंगी। तो आप कोशिश करें कि इसको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करें, बस नॉर्मल इसको रखें। तो थोड़ा सा और हमारा ऑयल गर्म होता है तो उसके बाद हम tikkiyan फ्राई करना शुरू कर देते हैं। ऑयल को चेक करने के लिए कि कितना हमारा ऑयल गर्म हुआ है, हम थोड़ा सा ये छोटी सी हमारे पास एक टिक्की है, इसको हम डालते हैं। कि आप देख सकते हैं कि इतना हमारा ऑयल गर्म हुआ है। अभी हम चूल्हा थोड़ा सा स्लो कर देंगे, हमें इससे थोड़ा सा कम गर्म चाहिए। अभी हम हल्के हाथ से इसमें tikkiyan जो है वो डालते जाते हैं। फ्लेम को हमने हाई पे नहीं करना, बस लो से मीडियम की तरफ रखेंगे। बिल्कुल आराम आराम से डालते जाएंगे। चम्मच की मदद से थोड़ा सा मैं इसको हिलाऊंगी।
और थोड़ी सी हम इसमें ये छोटे साइज़ की जो बना के रखी हैं ये भी साथ ही डाल देते हैं। जैसे ये थोड़ी थोड़ी फ्राई होती जाएंगी तो ये थोड़ा हल्का हल्का सा ऊपर आती जाएंगी। थोड़ी सी मैंने इनकी साइड जो है वो चेंज कर दी है, क्योंकि वो हमारी जो पहले जो हमने डाली थी वो थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी हैं एक साइड से। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि tikkiyan हमारी बहुत ही ज़बरदस्त सी तैयार हो चुकी हैं। अभी इस तरह से हम इनको निकाल लेते हैं। दूसरी भी हम इसी तरह से डाल देते हैं। Tikkiyon की एक साइड फ्राई हो चुकी है, अभी हम साइड चेंज करेंगे और हमने इनको लो फ्लेम पर ही पकाना है, ज़्यादा तेज़ चूल्हा मत कीजिएगा। और लाइट जो है इसका कलर आने तक आप इनको फ्राई करें, ज़्यादा डार्क कलर मत करें, वरना तो tikkiyan जो हैं वो बहुत ज़्यादा कड़क हो जाएंगी। तो हमने सारी tikkiyan इसी तरह फ्राई करके हम निकाल लेंगे। Meethi tikkiyan यानी कि koonday की रेसिपी तैयार हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप लोग भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, उम्मीद करती हूँ आपको भी बहुत अच्छी लगेगी। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी ज़रूर दबाया करें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।